दोस्तों आपको तो पता ही है कि नब्बे के दशक की फिल्मों में उस दोर के अभी नेताओं ने ना सिर्फ एक्शन ड्रामा मोवी में काम किया था बलकि इनकी भागिदारी एक दमाद और बेटे के रूप में भी फिल्मों में दिखाई थी और इन्हें को देखकर असल जंदिकी के लड़के भी अपनी सासु माँ और माँ के लिए एक दमाद और बेटा बनने की कोशिश करने लगे थे भले इन्हों ने बड़े परदे पर अपनी माँ और सासु माँ को बहुत मांसमान दिया हो पर दर्शक इनकी करदारों में इतनी जादा प्रभावित हुए कि वो इन्हें सच में एक अच्छा बेटा और दमाद समझने लगे लेकिन दोस्तों बड़े पर बेटे और दमाद का करदार ने भाने वाले अभी नीता के बारे में तो आप सब जानते हैं पर शायद ही आप इनकी रियल लाइफ माँ और सासु माय के बारे में जानते होंगे जिनके चड़नों में ये स्वर्ख समझते हैं तो आईए जानते हैं इनकी माँ और सासु मा के बारे में नमर एक अमिता बच्चन नबे के तशक में सबसी दादा फिल्मे करने वाले सदी के महनाया का मिता बच्चन आज भी फिल्मी जगत में सक रहे हैं जहां आज भी फिल्मों के जरीए दर्शिकों से ठेर सारी प्रशन साख हासल करते हैं लेकिन अगर बात करें इनकी माता जी के बारे में तो उनकी माता जी के नाम तेजी बच्चन है जिनका ये बहुत मांसमान किया करते थे वहीं आपको बता दें कि इनकी माता जी 21 दिसमबर 2007 को इस दुनिया को अलविदा कहे चुकी है मैं बात करें कि सासु मा के बारे में तो उनका नाम इंतरा भातुरी है जो आज अपनी भरी पूरी फैमिली के साथ जिंदगी के आखरी लब हो को जी रही है अगर दोस्थ सैफ अली खान फिल्म टशन में मैं खिलाडी तूहनाडी से बॉलिफुड में अपनी आक्टिंग और डांसिंग के जरिये चाच आने वाले अपनी था सैफ अली खान तो आज भी 53 साल के उम्र में 25 साल के लड़कों को मात देते हैं लेकिन अगर बात करें की मम्मी के बारे में तो उनका नाम शर्मिला टैगोर है जो हिंदी फिल्मों की बहतरी नतकारा रहे चुकी है मैं बात कर इनकी मदल इनलोग के बारे में तो आपको बता दें कि इनकी दो सासुमा है इसमें पहले सासुमा कािपा नाम रुकसाना सिल्ताना है जो इनकी पहली बीवी अम्रतास सेंग की मौमी है वही ये पेशे से एक राज़निते कारे करता रहे चुकी है वह इनकी दूसरी सासु मा का नाम बबीता है जो इनकी पत्नी करिना कपूर की मा है और इनकी सासु मा बबीता भी हिंदस सिनमा के एक जानी मानी अभिनित्री रहे चुकी है सिंगां फिल्म से बॉल्वोड इतिहास में अपने पॉपलियरिटी को बढ़ाने वाले अभिनिता अजय देवकन आज भी फिल्मों में अपने लाजवाब एक्शन सीन से एक्शन मास्टर को हैरान कर देती है लेकिन अगर बात करें के सासु मा के बारे में तो उनका नाम अनी देवर उस्तो जब 90 के दशक में अक्टरस अनी देवर एक अक्शन हीरो के तौर पर बॉल्वड इंडस्टी में छाग गए थे तो इनसे डर करकर अभी नेताओं ने एक्शन फिल्मों ही करनी छोड़ती थी ताकि उनका एक्टिंग करियर बच सके वहीं बात करें की मम जिनमें इनकी ममी का नाम प्रकाशकौर है जिनके साथ जिन्दकी के हर मोड़ पर हस्ते मुस्कुराते हुए आए हैं वह इनके ममी आज भी अपने घर परिवार को समाले हुए है लेकिन अगर बात करें इनकी छोटी मा के बारे में यानिकी सत्तर रस्ते के दशक की खुश् बात शीट नहीं करते मगर हां यह उन्हें पूरा अधर सम्मान देते हैं वहीं अगर बात करें किसा सुमा के बारे में तो उनके बारे में कोई भी जानकार उपलब नहीं है पांच अक्षे बॉल्यवर्ड के खिलाडी कुमार यानिकी अक्षे कुमार ही एक ऐसे अभी नित परिवार के साथ रहती हैं और अपने बच्चों का ध्यान रखती है वहीं बात करें कि मदने लोग के बारे में तो उनका नाम डिंपल का पाडिया है जिन से यह एक बेटे से भी जाधा प्यार करते हैं वहीं नोंने अपनी सासुमा की सारी रिस्पॉंसिटी एक बेटे की तरह अपने उपर ले रखी है सुनील शेटी बॉलिवड की फिल्मों से लेकर साथ की फिल्मों में अपने कलाकाली और अदाइगी का जल्वा दिखाने वाली अभीनेता सुनील शेटी आज भी 53 साल के उम्र में काफी स्मार्ट और हांसम दिखाए दिते हैं लेकिन अगर ब नेता की मा और सासु मा के बारे में पहले से जानते थे आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करकर जरूर बताएं और साथ ही छोटे पर्दे से चुड़ी ऐसे और वज़दार खबरों को देखने के लिए आप हमारी चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले